पंजाब की पुलीस, सिंगर और कॉंग्रिस निता सिद्धू मूसेवाला की हत्या की जांच में लगी हुई है लेकिन इस बीच एक गैंग ने मूसेवाला की हत्या का बदला लेने की धमकी दी है सोचल मीडिया पर एक फेस्बुक पोस्ट वायरल हो रहा है जिसके आधार पर ये दावा किया जा रहा है कि नीरश बवाना गैंग ने कहा है कि वे दो दिन के भीतर मूसेवाला की मौत का बदला ले लेंगे नीरश बवाना दिल्ली NCR नामक फेस्बुक हैंडल से लिखा गया है जै बाबा की रिदेव विदारक समाचार प्राप्त हुआ भगवान उनकी आत्मा को शान्ती दे इसमें आगे जो कहा गया है बताते हैं इसमें आगे लिखा है सिद्धू मूसेवाला हमारा दिल का भाई था दो दिन के भीतर रिजल्ट देंगे नीरश बवाना इस समय तिहार जेल में है और वो मुर्डर तथा फिरोती के कई आरोपों का सामना कर रहा है गैंग वार में गई मूसेवाला की जान वैसे अभी तक ये सपष्ट नहीं हो पाया कि आखिर ये पोस्ट किसने लिखा है लेकिन इसे नीरश बवाना से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है बवाना के सहयोगी दिल्ली, हर्याना, पंजाब और राजस्थान में फैले हुए है इसे पहले नीरश बवाना गैंग के बुपी राणा का भी एक कथित फेस्बुक पोस्ट वायरल हुआ था जिसमें मूसेवाला की हत्या को लेकर शोक व्यक्त किया गया था और गैंग्स्टर लॉरेंस बिश्णोई तथा उनके सहयोगी गोल्डी बराड को सतर्क रहने की दमकी दी गई थी वैसे तो सिद्धू मूसेवाला की हत्या को अभी तक सपष्ट रूप से ये नहीं पता चल पाया कि इसमें किसका हाथ है लेकिन इस बात की काफी संभावना जटाई जा रही है कि दो गैंग्स के बीच प्रतीस परधा और बदले की भावना के चलते ये घटना हुई पुलीस ने भी इसके पीछे गैंग वार्क होने की आशन का जटाई मुसेवाला की हत्या के तुरंत बाद कैनाडा के जेल में बंद गोल्डी बराड का भी एक कथित फेस्बुक पोस्ट वारल हुआ था जिसमें ये स्विकार किया गया था कि इस मॉर्डर के पीछे लॉरेंस बिश्णोई गोल्डी बराड गैंग है बराड ने कथित तोर पर कहा कि उन्होंने युवा अकाली दल नेता विक्की मिद्धु खेडा की हत्या का बतला लेने के लिए इस गटना को अंजाम दिया था साल 2021 अगस्त में विक्की मिदुखेडा की हत्या कर दी गई थी जिसकी जिम्मेदारी बंबीहा ग्यांग ने ली थी वैसे बुपी राणा ने अपने कथित फेस्बुक पोस्ट में इस पश्ट किया था कि मिदुखेडा की हत्या में मूसे वाला का हाथ नहीं था इसमें लिखा गया था इन हत्याओं में सिद्धु मूसे वाला की कोई भूमिका नहीं थी सिद्धु मूसे वाला की हत्या में मदद करने वाला हर शक्स का हिसाब होगा उनकी मौत का बदला बहुत जल दिया जाएगा, हम हमेशा उनके परिवार और दोस्तों का समर्थन करेंगे मूसेवाला हत्या कांड में कितने अरेस्ट वेरहाल मूसेवाला की हत्या में अब तक कुल तीन ग्यांग्स्टर्स को गिरफतार किया गया है आज तक के तनसीम हैदर की रिपोर्ट के मताब एक उतराखन पुलीस की मदद से पुलीस ने मनपरीद भाव नामक एक आरोपे को गिरफतार किया है पुलीस का दावा है कि इन्होंने हमलावरों को बुलेरो और कॉरोला गाडिया मोहया कराई थी बहाव पर फरीद कोट मुक्तिसर्वा अन्ने जिलों में नौ मुकत में दर्ज है इसके लावा बठिंडा और फिरोजपूर की जेल में बंद दो गैंक्स्टर्स मनपरीद सिंग और शरत को पांच दिन के वारंट पर लिया गया है दोनों लौरेंस विश्णोई ग्यांके शाप शूटर्स और सक्रीर सदस्य है इन दोनों पर भी शक है कि इन्होंने शूटर्स को कतल में इस्तिमाल की गई गाड़िया मोहया कराई थी पुलीस का कहना है कि मनपरीद और शरत कैनेडा में बैठे गोल्डी बरार से वर्चूल नंबर के माध्यम से संपर्क में थे इस सारी जानकारी आपके लिए कत्रित कर लिखी थी हमारे साथी दीरज ने कैमरा के पीछे हैं जतन मैं हूँ आस था अपना ख्याल रखी हो देखते रहें कि दिला लिंटों शुक्रिया